हेलो एवरीवन, मैं Mithun सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। ARMY PUBLIC SCHOOL की तैयारी में अगर आप लगे हो तो डेफिनेटली आपने बिल्कुल बेहतरीन वीडियो पे क्लिक किया है। मैं आपको बता दूं, अगर आखिरी के टाइम को अगर आप यूटिलाइज करना चाहते हो तो देखिए 40, I repeat 40 plus classes current affairs की मैंने ले ली है, प्लेलिस्ट से जाकर उसे देख लीजिए। अंतिम टाइम में, लास्ट टाइम में ये बहुत बड़ी आपके लिए अपॉर्चुनिटी होगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक आपको मिल जाएगा प्लेलिस्ट का, वहाँ से C D P, G K, G S के क्वेश्चन आप देख सकते हो। तो चलिए वेरी फर्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले रिचुअल्स के अकॉर्डिंग विनर्स के नाम के अनाउंसमेंट, इन सारे लोगों को टोकरी भर के बधाई जिन लोगों ने सही सही आंसर करा है। अगर आप यहाँ पे अपना नाम देखना चाहते हो तो क्वेश्चन ऑफ the day का आंसर आपको करना होगा। तो चलिए आगे बढ़ेंगे, उससे पहले आप लोगों से छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और घंटी वंटी का बटन नहीं दबाया है तो दबा लीजिए, पैसे नहीं लगते। देखिए वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, which of these ministries, ministries has recently launched India's first manned ocean mission. देखिए समुद्रयान जो है चेन्नई में लॉन्च की गई है, ये किस मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च की गई है? सूचना, I mean ministry of information and broadcasting, ministry of earth science, ministry of railway, ministry of education. तो देखिए एजुकेशन और रेल मिनिस्ट्री तो होगा नहीं, और ये डेफिनेटली अर्थ साइंस वाला ही होगा, यानी कि बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हो इसका आंसर। और यहाँ पे जो है देखिए यहाँ पे ये रहा ना एम ओ ई एस, यानी कि ministry of earth and science. और चलिए कमेंट करके आप बता देना मिनिस्ट्री ऑफ जो एम ओ ई एस है, यानी कि ministry of earth and science के जो मिनिस्टर हैं अभी कौन है, कमेंट करके बताइएगा नीचे। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, Indian government has signed a loan agreement of U S D forty million dollar with which bank in order to improve. देखिए हेल्थ सिस्टम को मेघालय में ठीक करने के लिए 40 मिलियन यूएस यानी कि यूएस डॉलर लिया गया है। उस किससे लिया गया है? वर्ल्ड बैंक से, एशियन डेवलपमेंट बैंक से, आरबीआई से या नन ऑफ this से? तो देखिए मैं आप लोगों से एक छोटा सा प्रश्न यहाँ पे पूछना चाहूँगा, आंसर तो मैं दूंगा ही। आपको ये बताना है कि वर्ल्ड बैंक का जो है वो मुख्यालय कहाँ पे है, ये बताइएगा आप। एडीबी इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ है, हेडक्वार्टर, हेडक्वार्टर समझ लो आप, इंग्लिश वाले बकाना नहीं, हेडक्वार्टर आपको बताना है। आरबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो इन तीनों का हेडक्वार्टर आप नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा। तो फिलहाल राइट आंसर जो है हम लोगों ने वर्ल्ड बैंक से लोन लिया है फोर्टी यूएस डॉलर का, ताकि हम लोग मेघालय में हेल्थ जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसे ठीक कर पाएँ। आगे बढ़ेंगे, Indian and India and Israel have decided to constitute a new task force to promote defense cooperation during which meeting of the working group. तो देखिए हम लोगों ने जो ये ग्रुप की मीटिंग थी वो कौन सी हुई थी, एलेवेंथ, फिफ्टींथ, एटीन्थ या ट्वेंटी फिफ्थ। तो इसका जो राइट आंसर होगा, हम लोग कॉपरेशन करेंगे तो ये आपको दिखेगा। देखिए हम लोग ना ये फिफ्टींथ मीटिंग करी है, यहाँ से आप आंसर देख सकते हो फिफ्टींथ, यानी कि हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, when will Ganga Utsav 2021 will be ended? कब ये एंड हो जाएगा? I repeat, ये कब एंड हो जाएगा? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा आप यहाँ से इसे देख पाओगे, ये 1 से 3 नवंबर तक चलता है। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका क्या होगा, third November is the last day, जो कि है ऑप्शन नंबर बी में। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन के लिए, where the seventh Indian Navy frigate of P one one three five point six class has been launched in. देखिए फ्रिगेट क्या होता है ना, अंदर में एक छोटा सा वो, वो सबमरीन की तरह होता है वो, खैर उसमें अभी हम लोग पढ़ते नहीं हैं। इसे कहाँ से लॉन्च किया गया है आपको ये बताना है। तो देखिए यहाँ से आपको दिखेगा इंडियन नेवी जो ये फ्रिगेट है Tushil, Tushil is the right answer. और ये जो लॉन्च किया गया है काली गांगरा में, यानी कि जो राइट आंसर आपको दिखेगा ये दिखेगा ये ऑप्शन नंबर ए में, ए इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले मैं बता दूं, देखिए अगर आप सचमुच में APS की ARMY PUBLIC SCHOOL की तैयारी के लिए कंसर्न हो और ये जॉब आपको एनी how चाहिए तो आप मेरे हैंड रिटन नोट्स ले सकते हो 540 में। जी हाँ, चार सौ पचास रुपये में आप इस नोट्स को अवेल कर सकते हो। हंड्रेड रुपीज़ में प्रीवियस ईयर पेपर आप अवेल कर सकते हो। देखिए मैंने उन्हीं टॉपिक को शामिल किया है इसमें ताकि आप एग्जाम को अच्छे से क्रैक कर पाओ। और 450 में मैंने खुद जो है, देखिए आपको बता दूं, दो बार मैंने APS क्लियर किया हुआ है, क्रैक किया हुआ है। If you want that kind of experience in your notes then you can buy this, तो आप इस नोट्स को ले सकते हो। तो चलिए वेरी अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। Very next question, when is international day to end impunity for the crimes against journalist observe. तो देखिए जो पत्रकारों के खिलाफ क्रिमिनल केसेस होते हैं वो कब उसको जो है इंटरनेशनलाइज किया जा रहा है, वो कब ऑब्जर्व किया जाता है, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड या फोर्थ नवंबर को। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो आप यहाँ से देख सकते हो, आप यहाँ पे देखोगे सेकेंड नवंबर को। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सेकेंड नवंबर, यानी कि option B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, Oxford English dictionary selected which word. देखिए ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ अपने दोस्तों तक इसकी स्क्रीनशॉट भेज देना या वीडियो का लिंक भेज देना। Word, word of the year चुना गया है किस वर्ड को, वैक्स को, वॉक्स को, वॉक्सो को, वैक्सो को। तो इसका जो राइट आंसर होगा आप यहाँ से देख सकते हो, वैक्स को जो है इसे चुना गया है। और इसका मीनिंग क्या होता है नीचे आप लोग कमेंट करके खोज कर लाना, ताकि आप भी थोड़ा बहुत जानकारी इकट्ठा कर पाओ। अगला क्वेश्चन है, which of the following state government has announced plan to set up a centre of excellence for fintech और financial technology in state soon. तो केरला, पंजाब, गुजरात या कर्नाटका में। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा ना दोस्तों वो आपको यहाँ पे दिखेगा, ये जो सेटअप किया गया है ये सेटअप जो है फिलहाल जहाँ पे किया गया, वेट ए मिनट में देख लूँ, बेंगलुरु यानी कि ये कर्नाटका में किया गया है। तो राइट आंसर आपका क्या होगा? कर्नाटका, यानी कि D is the right answer. बढ़ेंगे वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, recently the sports ministry has upgraded new facilities as K I S C E, full form आप लोग कमेंट करके बताओगे। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो क्या होगा? तो देखिए यहाँ से आपको दिखेगा, ये जो स्पोर्ट्स का नाम है, मैं वेट ए मिनट आपको बता दूं। देखिए गुरु गोविंद सिंह जो स्पोर्ट्स कॉलेज है लखनऊ में, यहाँ से, यानी कि हमारा राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, recently Australian legend Arnold Davidson has passes away at the age of 92। ये बिरानवे साल के थे। ये किस खेल से संबंधित थे? फुटबॉल, बेसबॉल, क्रिकेट या टेनिस? तो आई थिंक ये जो क्रिकेट ही खेला करते थे। जी हाँ, ये 92 ईयर्स में डेड किए और यहाँ से इनका आप क्रिकेट का बल्ला देख सकते हो, ये बॉल देख सकते हो। और ये क्या थे? ये जो है इन्होंने 100 run as well as taking 10 wicket in a single test match. तो ये ऑलराउंडर थे जो कि उन्होंने एक ही टेस्ट मैच में सेंचुरी भी मारी थी और 10 विकेट भी लिया था। आगे बढ़ेंगे और बातों ही बातों में the quick points of the day की बारी आ चुकी है। Which Indian has won the gold medal in the world kick boxing championship recently? तो देखिए Taujul Islam is the right answer. अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, who has been appointed as the new chief secretary of Mizoram recently? तो देखिए रेणु शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए who has topped the rule of law index 2021 of W J P recently? तो Denmark is the right answer. देखिए आज मैं आपको कुछ इंस्टीट्यूट से क्वेश्चन पूछूंगा क्वेश्चन ऑफ द डे में। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, आपको ये बताना है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के जो डायरेक्टर हैं, हेड हैं, जो समझो आप सीईओ हैं, वो कौन है, हेड कौन है, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन आपको ये बताना है चीफ सेक्रेटरी जो भी समझो आप, इलेक्शन कमीशन के बाद दूसरा जो अच्छा इंस्टीट्यूट है वो है कैग, सी ए जी। कैग का फुल फॉर्म आप लोग नीचे कमेंट में बताइएगा, इनके अभी चेयरपर्सन कौन है। तो नीचे कमेंट करके इन सारे क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा। Thank you so much for watching this video, have a good day.